Hello students, welcome to our YouTube channel commerce with Kanojia ma'am. Students, आज की जो हमारी वीडियो है वो है part number four video of chapter fourteen, जिसका नाम है taxinvoice, credit note and debit note, जो कि हमारी GST की सीरीज़ जो चल रही है उसका एक पार्ट है। <coughs> आज का जो टॉपिक है उसका वीडियो, उसका आज की जो वीडियो है उसका टॉपिक रहेगा credit and debit note section thirty four। इसे प्रीवियस पढ़ा हमने सेक्शन थर्टी थ्री, जिसके बहुत सारे सब सेक्शन पढ़े हमने। अब हम पढ़ेंगे क्रेडिट एंड डेबिट नोट्स, ठीक है। अब देखिए क्रेडिट और debit note. Credit and debit notes are issued to deal with specified situation in GST law. GST law में कई सारी स्पेसिफाइड सिचुएशन आ जाती हैं, इसलिए उन स्पेसिफाइड सिचुएशन से डील करने के लिए क्रेडिट और Debit नोट्स को इशू किया जाता है, ठीक है। The tax liability of the registered taxable person is increased और decreased on the basis of debit note और credit note issued by a person. जो टैक्स लाइबिलिटी है एक रजिस्टर्ड टैक्सेबल पर्सन की, वो इंक्रीज होती है और डिक्रीज होती है। जब Debit Note उसके पास ज़्यादा होते हैं, वो Debit Note अगर इशू करता है तो इंक्रीज होती है और Credit Note अगर इशू करता है तो डिक्रीज होती है, ठीक है। तो नोट देखिए दो टाइप के होते हैं, Credit Note होता है और Debit Note होता है। Credit Note का सेक्शन थर्टी फोर सबसेक्शन वन और टू आता है, ठीक है, और Debit Note का सेक्शन थर्टी फोर थ्री और फोर आता है, ठीक है, सबसेक्शन। और जो Credit Note है वो टैक्स लाइबिलिटी को रिड्यूस करता है और जो Debit Note है वो टैक्स लाइबिलिटी को इंक्रीज करता है, ठीक है। हम्म, तो ये हो गया हमारा क्रेडिट एंड Debit Note, जिसका एक छोटा सा मैंने आपको प्रीव्यू दिया इसके इस वीडियो के माध्यम से कि Credit Note क्या होता है, Debit Note क्या होता है और किस सिचुएशन से डील करने के लिए क्रेडिट और Debit Note को इशू किया जाता है। देखिए मैं एग्जांपल के तौर पे आपको समझाती हूँ कि Credit Note और Debit Note इशू क्यों किया जाता है। ये देखिए, मान लो कभी कभार ऐसा होता है कि सेल रिटर्न आ गई है ना, एक ये रीज़न होता है Credit Note को इशू करने का, बताऊंगी कैसे क्या होगा इसके अंदर। और Debit Note को इशू करने का क्या रीज़न होगा कि कोई जो मैंडेटरी खर्चे थे, कुछ मिसलेनियस खर्चे थे, एक्सपेंडिचर थे, वो लिखना हम भूल गए, वो लिखना हम भूल गए तो हमें Debit Note इशू करना पड़ेगा। अब देखो क्यों इशू करना पड़ेगा। सेल रिटर्न आई, मान लो हमने दस लाख रुपए की क्या करी थी, सेल करी थी और उसका taxinvoice भी कट किया था, ठीक है। तो उसके अंदर जो टैक्स भी भरा था गवर्नमेंट को, मान लो कितने रुपए का भरा था, मान लो पचास हजार रुपये का टैक्स भरा था, ठीक है, गवर्नमेंट के पास गया, मतलब गवर्नमेंट के खाते में टैक्स, टैक्स उसके अंदर आ गया, उसके अंदर टैक्स भी भरा था, ठीक है। अब देखिए taxinvoice कट चुका है और पचास हज़ार रुपये गवर्नमेंट के जो टैक्स के खाते में वो ऐड हो गई, लाइबिलिटी हमारी पचास हज़ार से इंक्रीज हो गई। तो अब वो आ गई सेल रिटर्न, यानी वो सेल हमारे पास वापस आ गई, ठीक है। और जो टैक्स जो हमने गवर्नमेंट के लिए जो उस taxinvoice के अंदर कट किया था पचास हज़ार रुपये का, वो भी एक्स्ट्रा हमने पे कर दिया, और जो हमारी जो सेल जो करी थी वो भी वापस आ गई। तो दैट मीन्स पचास हज़ार रुपये हमारी जो टैक्स लाइबिलिटी है उससे इंक्रीज हो, हो, हो रखी है, उसको क्या करना है, डिडक्ट करना है, कम करना है। यानी कि मान लो टोटल हमें गवर्नमेंट को पे करना है, यानी टैक्स लाइबिलिटी मेरी बन रही है साढ़े तीन लाख, ठीक है, साढ़े तीन लाख बन रही है। अब मुझे पता है कि इसमें से जो पचास हज़ार है वो Credit Note के हैं, मैंने Credit Note इशू कर दिया क्योंकि मेरा क्या हुआ था, सेल रिटर्न आ गई थी। तो जो Credit Note हम क्या करेंगे, Credit Note हमारी जो लाइबिलिटी को, टैक्स लाइबिलिटी को रिड्यूस कर देता है। दैट मीन्स तीन लाख पचास हज़ार में से आप पचास हज़ार माइनस कर देंगे तो तीन लाख हमारी टैक्स लाइबिलिटी बच जाएगी, ठीक है, रिड्यूस कर दिया। ऐसे ही और एग्जाम्पल लेते हैं एक Debit Note का। <clears throat> जब हम टैक्स के लिए जो सप्लाई, जो सप्लाई की वैल्यू निकाल रहे थे, सप्लाई ऑफ जिसके ऊपर टैक्स लगी जाए, वैल्यू ऑफ द सप्लाई जिसके ऊपर टैक्स अप्लाई होगा, उसके अंदर हम कुछ मेन खर्चे ऐड करना भूल गए थे। तो क्या हुआ, दैट मीन्स हमने जो टैक्स है वो कम पे किया, कम पे किया तो हमारी जो टैक्स लाइबिलिटी अभी बनी हुई है वो कम है, उसको उसमें और ऐड होगा। अब ऐड होगा दैट मीन्स ये हम जो Debit Note जो भी ऐड होगा उस, उस जितना भी पैसा ऐड होएगा, मान लो पाँच सौ रुपये ऐड होंगे, एक बार जस्ट मान लो पाँच सौ रुपये कम टैक्स लगा है हमारा, पाँच सौ रुपये और ऐड होंगे, ठीक है, तो पाँच सौ रुपये का हम Debit Note इशू कर देंगे, ठीक है। और जो वो Debit Note है ना वो ऐड हो जाएगा हमारी टैक्सेबल वैल्यू। मान लो हमारी टैक्सेबल वैल्यू तीन लाख पचास हज़ार है तो उसमें पाँच सौ रुपये और ऐड हो जाएंगे, तीन लाख पचास हज़ार पाँच सौ रुपये बन जाएगी हमारी टैक्स लाइबिलिटी। तो यानी कि Credit Note जो है वो हमारी टैक्स लाइबिलिटी से माइनस होता है, ठीक है, टैक्स लाइबिलिटी को रिड्यूस करता है। और जो Debit Note है वो हमारी टैक्स लाइबिलिटी में प्लस होता है, इंक्रीज करता है हमारी टैक्स लाइबिलिटी, ठीक है। तो आई होप स्टूडेंट आज की जो वीडियो है credit note and debit note क्या होता है उस वो आपको समझ में आई होगी, आपका टॉपिक क्लियर हुआ होगा। अगर स्टूडेंट आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो ज़्यादा से ज़्यादा मेरी वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट्स कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, commerce with Kanojia mam. Thank you students.